नमस्कार, आप देख रहे हैं News31 और मैं हूं आपके साथ किरण। baba siddiqui murder case में हर दिन नए खुलासे हो रहे हैं। इस केस की हर एंगल से छानबीन हो रही है, जिसके चलते अलग-अलग तर्क सामने आ रहे हैं। आपको बता दें, इसी बीच पुलिस को इस बात का संदेह है कि इस मर्डर केस में लॉरेंस बिश्नोई की भूमिका नहीं भी हो सकती है, क्योंकि जब भी लॉरेंस बिश्नोई गैंग की ओर से किसी जुर्म को अंजाम दिया जाता है तो गैंग के सदस्य खुलकर अपराध की जिम्मेदारी लेते हैं। हालांकि इस मामले पर गैंग के किसी भी सदस्य ने अभी तक इस मामले पर ज्यादा कुछ नहीं कहा है। साथ ही baba siddiqui murder case की जांच करने वाले अधिकारियों के पास भी इस मामले में लॉरेंस बिश्नोई के शामिल होने को लेकर कोई पुख्ता सबूत नहीं है, जिससे किसी भी अंजाम पर पहुंचा जा सके। वहीं मिली जानकारी के मुताबिक पुलिस को संदेह है कि आरोपी शुभम लोणकर, शिव कुमार गौतम और जिसान अख्तर ने खुद ही baba siddiqui की सुपारी ली थी, जिसकी जांच में पुलिस जुट गई है। पुलिस इस बात की जांच कर रही है कि क्या स्लम रिहेबिलिटेशन का मुद्दा baba siddiqui की मर्डर की एक वजह तो नहीं बन गई। दरअसल ये बात है साल 2018 की, जब 2018 में ईडी ने baba siddiqui की चार सौ बासठ करोड़ रुपए की संपत्ति को अटैच किया था। ये संपत्ति बांद्रा वेस्ट में स्थित है। एजेंसी इस बात की जांच कर रही थी कि क्या baba siddiqui ने साल 2000 से 2004 तक महाराष्ट्र हाउसिंग और एरिया डेवलपमेंट अथॉरिटी के चेयरमैन के रूप में अपने पद का गलत इस्तेमाल कर पिरामिड डेवलपर्स को बांद्रा में विकसित हो रहे स्लम रिहेबिलिटेशन अथॉरिटी प्रोजेक्ट में मदद की थी। हालांकि baba siddiqui के बेटे जिसान सिद्दीकी ने शनिवार को एक Social Media पोस्ट की, जिसमें जिसान सिद्दीकी ने एक शायरी लिखी है, लेकिन ऐसा प्रतीत होता है कि वो इशारों इशारों में किसी को कोई संदेश दे रहे हैं। अगर आपको शायरी के बारे में बताएं तो शायरी में लिखा है कि बुजदिल डराया करते हैं अक्सर दिलेर को, धोखे से मार देते हैं गीदड़ भी शेर को। वहीं इस पोस्ट के कई मायने निकाले जा रहे हैं और इसे इशारा भी माना जा रहा है। साथ ही बांद्रा ईस्ट से विधायक जिसान सिद्दीकी ने कहा कि उन्हें और उनके परिवार को न्याय मिलना चाहिए। जिसान सिद्दीकी ने ये अपील की है कि उनके पिता की मौत का राजनीतिकरण नहीं किया जाना चाहिए और न ही उनकी हत्या व्यर्थ जानी चाहिए।